बिहार के सिवान जिले के पचरुखी थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक गांव में जब ED की टीम जाकर छापा मारती है तो गांव के लोग हैरान रह गए। पता चलता है कि वहां का एक लड़का लगभग छह से सात महीना पहले कमाने के लिए दुबई गया। वो वहां पर काम करने के लिए दुबई के एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करने गया। जैसे आमतौर पर लोग विदेश में कमाने जाते हैं, लेकिन अब खबर सुनिए कि छह महीने के अंदर वहां से लगभग दो करोड़ रुपए भेजे गए। भाभी के खाते में 40 लाख रुपया ट्रांसफर हुआ और जब यह सब कुछ हुआ तब यह जानकारी ED तक पहुंची और उसके बाद ED का कान खड़ा हुआ कि आखिरकार दुबई में कोई लड़का छह महीने पहले जाता है एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करने, और उसने वहां पर ऐसा क्या कारनामा कर दिया कि भाभी के खाते में 40 लाख तो अलग-अलग खातों में 2 करोड़ रुपया वह वहां से अपने घर पर भेजता है। और यही कहानी आपको हम आगे सुनाएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सिवान जिले में पचरुखी थाना क्षेत्र के अंतर्गत राजनारायण सिंह का घर पड़ता है। राजनारायण सिंह का बेटा बताया जाता है कि अप्रैल महीने में, अप्रैल महीने के आसपास वो दुबई कमाने जाता है। अब आमतौर पर दुबई में या विदेश में जैसे हम लोग कहते हैं हमारे आपके घर के अगल-बगल के लोग कमाने जाते हैं, वैसे ही वो एक प्राइवेट कंपनी में, एक निजी कंपनी में काम करने जाता है, नौकरी करने जाता है। लेकिन होता क्या है तो छह महीना के अंदर दो करोड़ रुपया दुबई से सिवान आता है। दुबई से सिवान के खातों में ट्रांसफर किया जाता है और इसके बाद बैंक को शक होता है तो बैंक के जरिए ED को सूचना दी जाती है। बताया जाता है कि दुबई के खाते से दो करोड़ रुपया यहां पर ट्रांसफर हुआ है छह महीने के अंदर और इसके बाद ED की टीम बताया जाता है कि पटना से जाकर वहां पर छापेमारी करती है। जब ED की टीम वहां पर जाती है तो सबका होश उड़ जाता है, क्योंकि किसी को पता ही नहीं चलता कि हो क्या रहा है। लेकिन तमाम अलग-अलग खाते, कागजात सब कुछ जब ED की टीम वहां पर जुटाती है तब पता चलता है कि उस लड़के ने अपने भाभी के खाते में 40 लाख रुपया भेजा हुआ था। केवल अपने भाभी के खाते में दुबई से 40 लाख ट्रांसफर किया गया था। और ये एक प्रतीकात्मक तस्वीर आप देखते रहिए जब छापेमारी होती है और वहां पर क्या होता है, जब 40 लाख रुपया भाभी के खाते में ट्रांसफर की बात पता चलती है, तब पता चलता है कि जो वहां पर पास का एक चौराहा है, बाजार है, वहां पर कई सारे साइबर कैफे वाले हैं, मतलब कि जो कंप्यूटर वगैरह का दुकान चलाते हैं, इंटरनेट वगैरह से कुछ करना होता है तो लोगों का करते हैं, विदेश से पैसा मंगाते हैं। बताया गया कि कई सारे वैसे लोगों के खातों में पैसा आया, जिसके बाद ED की टीम जाकर वहां पर पूछताछ करती है और कुल मिलाकर भाभी के खाते में 40 लाख और इसके बाद 2 करोड़ रुपए के हेरा फेरी का, या कहिए कि 2 करोड़ रुपए के ट्रांसफर का मामला पता चला। और इसके बाद ED का कान खड़ा हो गया कि आखिरकार 6 महीना पहले दुबई में जो लड़का गया उसने ऐसा कौन सा काम किया। अब काम हमको भी नहीं पता। स्थानीय पुलिस तो छापेमारी के बाद भी किसी भी प्रकार के छापेमारी के जानकारी के होने से इनकार करती रही, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में और कई सारी जगहों से कहा गया कि छापेमारी करने वाली ED की टीम पटना से सिवान गई थी, वहां पर छापेमारी हुई है। और मामला है कि दुबई कमाने गया कोई लड़का मात्र 6 महीने में 2 करोड़ रुपया अपने घर पर भेजता है। अब आगे ED की टीम और पूछताछ कर रही है, पता लगाने की कोशिश करेगी कि आखिरकार वह दुबई में जाकर करता क्या है। दुबई में अगर वो किसी प्राइवेट कंपनी में काम करता है तो वो कौन सा काम करता है कि वो 2 करोड़ रुपया घर पर अपने ट्रांसफर कर देता है। और इन तमाम चीजों को लेकर ED की टीम जानकारी जुटाएगी और आगे कुछ अगर बड़ी जानकारी, कुछ बड़ा अपडेट आएगा तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। बाकी इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।